परिचाए बच्चों, आज हम एल्टी हाइडों, कीटोनों और कार्बोकसिलिक अमलों की रासाइनिक अभिक्रियाओं का अध्यान करेंगे सर, कार्बोकसिलिक अमल क्या होते हैं? कार्बोक्सिलिक अमल वे कार्बनिक योगिक होते हैं जिनमें कार्बोक्सिल समूँ उपस्तित होता है अब मुझे कौन ये बताएगा कि कार्बोक्सिल समूँ क्या होते है सल, कार्बोक्सिल समूँ में कार्बोनिल और हाइड्रॉक्सिल समूँ नहित होता है बहुत अच्छे रमेश हाओ तो इस अध्याय में हम कार्बोकसिलिक अमलों के बारे में और अधिक जाने उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे LD हाइडों और कीटोनों की रासाइनिक अभिक्रिया का वाडन करना LD हाइडों और कीटोनों के उपियोग को समझाना कार्बोकसिल समोह के नामकरण और संदचना को समझाना कार्बोकसिल समोह के विर्चन की विधी बताना कार्बोक्सिलिक अमलों के भौतिक गुणों का एक संक्षिप्त विवरण देना कार्बोक्सिलिक अमलों के रासानी गुणों का वरणन करना और कार्बोक्सिलिक अमलों के उप्योगों का उल्ले करना रासाइनिक अभिक्रियाएं नाभिक रागी योगज अभिक्रियाएं नाभिक रागी योगज अभिक्रियाओं की क्रिया विधी वे योगज अभिक्रियाएं जो नाभिक रागियों के द्वारा प्रारंब की जाती हैं नाभिक रागी योगज अभिक्रियाएं कहलाती हैं। इस अभिक्रिया में एक नाभिक रागी, इलेक्ट्रोन रागी, SP2 संकरित कार्बन पर आक्रमन करता है। कार्बन की संकरण अवस्था SP2 से SP3 हो जाती है और एक चतुष फल किये औलका ऑक्साइड मध्यवर्ती बनता है ये मध्यवर्ती प्रोटॉन से अभिक्रिया करके योगज उत्पात बनाता है। अभिक्रियाशीलता एलेक्ट्रोनिक और तरिविमिम प्रभावों के कारण नाभिक्रागी आक्रमन अभिक्रियाओं में एल्डिहाइड की टोनों की अपेक्षा अधिक क्रियाशील होते हैं। तरिविम रूप से कीटोन में दो एल्किल या एरिल समुहूं कार्बोनिल कार्बन परमाणूं से सनलगन होते हैं, जबकि एल्डिहाइड के कार्बोनिल कार्बन पर हाइडोजन परमाणूं और एक एल्किल या एरिल समुहूं उपस्दित होता है। अता कीटोन के साथ योगज अभिक्रिया उत्पाद वनाने की संक्रमन अवस्था में तुलनात्मक रूप से अधिक बाधित होती है। अता अभिक्रिया की गती धीमी हो जाती है। अधिक निर्बल इलेक्ट्रोन ग्राही होता है और एक नाभिक रागी को आकर्शित करने की प्रबल प्रवृत्ति को प्रधशित करता है। नाभिक रागी योगज और नाभिक योगज विलोपन अभिक्रियाओं के कुछ महदपून उधारण। हाइड्रोजन साइनाइड का संयोजन शुद्ध HCN के साथ ये अभिक्रिया बहुत धीमी गती से होती है अताह ये एक शार के द्वारा उत्प्रेरित की जाती है। जनित साइनाइड आयन प्रवल नाभिक इसने ही होता है और ये LD हाइडों और कीटोनों के कार्बोनिल समों से संयोजित होकर साइनो हाइडिन योगिक का निर्माण करता है। सोडियम हाइडोजन सल्फाइट का संयोजन LDHIDO और कीटोनों की सोडियम हाइडोजन सलफाइट के सौंद्र विलियन के साथ अभी क्रिया कराने पर ये बाई सलफाइट के योगज उत्पाद बनाते हैं LDHID शुशक हाइडोजन क्लोराइट की उपस्थिती में एलकोहौलों के साथ अभी क्रिया करता है पहले हैमी एसिटेल बनते हैं जो एलकोहौल के दूसरे मोल से अभी क्रिया करके स्थाई एसिटेल बनाते हैं कीटोन एलकोहौल से सीधी अभी क्रिया नहीं करते पर एकांतर विधी के दौरा कीटेल का विर्चन किया जा सकता है कीटोन, एथिलीन, गलाइकॉल से हाइड्रोकलोरिक गैस की उपस्तिती में अभिक्रिया करके जल और एथिलीन, गलाइकॉल, कीटेल का निर्मार करते हैं अमोनिया वा इसके व्यूत्पन्नों का संयोजन अमोनिया वाइस के वियुत्पन्न अमली माध्यम में कार्बोनिल योगिकों के साथ अभिक्रिया करके मध्यवर्दी उत्पाद बनाते हैं, जो जलकेड़ों उनमूलन दृत निर्जली करन द्वारा इमीन वियुत्पन्नों के रूप में अंतिम उत्पाद बनाते हैं. Z बराबर अलकिल, हैरिल, OH, NH2, C6, H5, NH, NH, CO, NH2 हो सकता है. अपचयन हाइडो कारबनों में अपचयन LD हाइडों और कीटोनों को हमल गमित जिंक और सांद्र हाइडो कलोरिक अमली की अभिक्रिया द्वारा हाइडो कारबनों में अपचयित किया जा सकता है. ये कली मेंसन अपचयन कहलाता है. वोल्फुक किशनर अपचयन LD हाइडों और कीटोनों को हाइडो जीन की अभिक्रिया के द्वारा और पोटेशियम हाइडो अकसाइड के साथ उच्छ तापमान पर गर्म करके हाइडो कारबनों में अपचयित किया जाता है. अकसीकरण LD हाइडों को सरलता से उन कारबोकसिलिक अमलों में अकसीकरित किया जा सकता है, जिनमें कारबन परमानों की संख्या मूल LD हाइड के बराबर होती है. LD हाइड आसानी से उकसिकरित हो जाते हैं, क्योंकि इनके कारबोनिल समुह में हाइडोजन परमानों की उपस्थिती के कारण ये बिना किसी आबंध विदलन के OH समुह में परिवर्तित हो जाते हैं. अता, LD हाइड केवल प्रबल आक्सिकारक कर्मक जैसे पोटेशियम परमेगनेट और पोटेशियम डाइक्रोमेट के द्वारा ही आक्सिकरित नहीं होते. अपितु ये मूलभूत इस्थितियों में बिदू आक्सिकारक कर्मक जैसे AG2 प्लस और Cu2 प्लस आइनों के द्वारा भी आक्सिकरित किये जा सकते हैं. किटोन का आक्सिकरन प्रबल परिस्थिते नहीं होता है. किटोन के आक्सिकरन के परिणाम सुरूप जो कार्बोकसिलिक अमल बनाता है, उसमें कार्बन परमानों की संख्या मूल कार्बोनेल की योगिक के कार्बन परमानों की संख्या से कम होती है टॉलेन परीक्षान एक एल्टी हाइट प्रोपेनल अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट विलियन जो की सिल्वर दरपण के लिए एक टॉलेन अभी करमक है उसको अपचाईद कर देता है लेकिन प्रोपेनोन जो की एक किटोन है उसे नहीं कर पाता फेलिंग परिक्षाँ फेलिंग अभी करमक में फेलिंग विलियन A और फेलिंग विले B का मिश्रण होता है फेलिंग विलियन A जलिये कॉपर सलफेट और फेलिंग विलियन B रोशेल लवन का एलकेलाइन विलियन होता है जो की सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट है इन दोनों विलाइनों को मिश्रित किया जाता है और थोड़ा सा एल्टी हाइट विलियन इस फैलिंग अभिकर्मक में डाल कर गर्म करने पर लाल भूरे रंग का अवक्षेप प्राप्त होता है मैथिल कीटोन का हेलो फॉर्म अभिक्रिया द्वारा आक्सी करन मैथिल कीटोन सोडियम हाइपो हेलाइट जो की सोडियम हैट्रोकसाइट और हेलोजन है इस के विलियन में आक्सी करेथ हो जाते हैं इस अभिक्रिया से हेलो फार्म और संगत कार्बोकसिलिक अम्र के सोडियम लवन का उत्पादन होता है ये अभिक्रिया, हेलो फार्म अभिक्रिया के नाम से जानी जाती है अल्फा हाइडोजन के कारण अभिक्रियाएं LD हाइडों और कीटोनों के अल्फा हाइडोजनों की अमलता LD हाइडों और कीटोनों के अल्फा हाइडोजन परमाणूं अमलिये होते हैं ये अमलता कार्बोनिल समों के इलेक्ट्रोन अपनेयन कर लेने के प्रबल प्रभाव और सन्युगमिक शार के अनुनात द्वारा इस्थायत्व प्राप्त कर लेने के कारण होती है LD हाइडों और कीटोनों के अल्फा हाइडोजन परमाणूं की ये अमलता कार्बोनिल समों के इलेक्ट्रोन अपनेयन कर लेने के प्रबल प्रभाव और प्रिणामी एनाइन के अनुनात द्वारा इस्थायत्व प्राप्त कर लेने के कारण होती है LD हाइडों जिन LD हाइड और कीटोन में कम से कम एक अल्फा हाइडोजन विद्दिमान रहता है वे तनुक्षार जैसे तनुसोडियम हाइडोकसाइड सोडियम कार्बोनेट आदी की उत्प्रेरक की तरह उपस्तिती में एक अभिक्रिया के द्वारा हाइडोक्सी एल्टिहाइड या किटोन एल्टिहाइड प्रधान करते हैं इन्हें LD कहा जाता है इस अभिक्रिया को एल्टोल अभिक्रिया कहते हैं तनुसोडियम हाइडोकसाइड की उपस्तिती में एथिनेल संगनित होकर तरल द्रफ का निर्मार करती है जिसे एल्टोल कहते हैं गर्म करने पर एल्टोल जल को निश्कासित कर असन्त्रिप्त योगिक बनाता है बेरियम हाइड्रोकसाइड की उपस्तिती में प्रोपेनोन कीटोल देता है गर्म करने पर कीटोल जल को निश्कासित कर असंत्रिप्त यौकिक बनाता है क्रॉस एल्डोल संगनन जब दो भिन भिन dihydo या कीटोनों के बीच heldol sandin होता है तो उसे cross heldol sandin कहते हैं जब एक ethanol और propanel के मिश्रण को sodium hydroxide vulion के साथ गर्म किया जाता है तो ये 4 भिन उत्पात बनाता है अन्न अभिक्रियाएं एन अभिक्रियाएं ऐसे एल्डिहाइड जिनमें कोई अलफा हाइडोजन परमाणू नहीं होता सांद्रक्षार की उपस्तिती में गर्म करने पर स्वा आकसी करण वा अपचयन के दोरा एलकोहॉल और कार्बोकसिलिक अम्र के लवन का मिश्रण बनाते हैं यह अभिक्रिया कैनी जारो अभिक्रिया कहलाती है फारमेल्डिहाइड सांद्रक्षार पोडेशियम हाइडोकसाइड से अभिक्रिया करके मेथेनॉल और पोडेशियम फारमेट उत्पन करता है बेंजल्डी हाइड सांद्र सोडियम हाइडॉकसाइड से अभिक्रिया करके बेंजिल एलकोहॉल और सोडियम बेंजोएड बनाता है इलेक्ट्रॉन रागी प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं बेंजल्डी हाइड में अल्डी हाइडिक समों वले निश्क्रियक और मेटा नर्देशक समों है अता इलेक्ट्रॉन रागी प्रतिस्थापन की दर बेंजीन में प्रतिस्थापन की दर से मंद होती है बेंजेलडी हाइड क्लोरीन और फेरिक क्लोराइड विलियन से अभिक्रिया करता है और मेटा क्लोरो बेंजेलडी हाइड और हाइड्रो क्लोरिक अमल बनाता है 40 प्रतिशद फार्मेल्डी हाइट के विलियन को जिसे फार्मोलीन कहा जाता है इसे जैविक नमोनों के परी रक्षन में और बेकलाइट के विर्चन में उपियोग में लाया जाता है एसे टेल्डी हाइट को एसिटिक अमल, एथिल एसिटेट, वाइनिल एसिटेट, बहुलकों और औश्यदियों के निर्मान में उपियोग में लाया जाता है बेंजल्डी हाइट का उपियोग सुगंद और रंजक उद्योग में किया जाता है एसिटोन और एथिल मेथिल कीटोन सामाने अद्योगिक विलायक हैं कारबोकसिलिक अमल विक कारबोकसिल समूह उपस्तित होता है कारबोकसिलिक अमल कहलाते हैं कारबोकसिल समूह कारबोनिल और हैड्रोकसिल समूह से मिलकर बना होता है अदाहिस का नाम कारबोकसिल दिया गया है कार्बोक्सिल समुह के एलिफेटिक एलकिल श्रिंखला या एरिल समुहों में जुड़ने के आधार पर कार्बोक्सिलिक अमल एलिफेटिक या एरोमेटिक हो सकते हैं कार्बोक्सिल समुह का नाम करण एवं सनचना नाम पधधि, सामाने नाम के अंत में अनुलगन एक अमल लगाते हैं सामाने नाम प्रकृतिक स्रोतों के लेटिन या ग्रीक नामों से विधपन होते हैं उधारन, फार्मिक अमल का ये नाम फार्मिका यानि चीटियों का लेटिन नाम से लिया गया है क्योंकि फार्मिक अमल को सर्व प्रतम लाल चीटियों के आस्वन से प्राप्त किया गया था एसिटिक अमल का ये नाम एसिटम जिसका अर्थ सिर्का होता है उससे लिया गया है और ब्यूटेरिक अम्ल का नाम ब्यूटिरम यानि मक्षन का लेटिन नाम से प्यूत्पन है IUPAC पदधती में एलिफेटिक कार्बोकसिलिक अम्लों का नाम करण करने के लिए संगत एलकेन के अंग्रेजी नाम के अंत में इस्थित E के स्थान पर OIC अनुलगन लगाया जाता है और इसके बाद अम्ल लगाते हैं प्रतिस्थापिद और शाकित श्रंखला वाले अमलों का नाम करण लंबी श्रंखला वाले अमलों के विद्पन्नों के रूप में दिया जाता है प्रतिस्थापियों की स्थिति एरेबिक संख्या के द्वारा कारबोक्सिल समों के कारबन को एक अंक देकर दर्शाई जाती है वे अमल जिनमें एक से अधिक कार्बोक्सिल समोह होते हैं, उनका नाम लिखने के लिए संगत एलकिन के अंग्रेजी नाम के अंत में E वैसा ही रहता है कार्बोक्सिल समोह की संख्या गुणात्मक पूर्व लगन डाई ट्राई इत्यादी को ओईक शब्द के पहले लिखकर इंगित किया जाता है उधारन चार हाइड्रोक्सी ब्यूटेनोईक अमल प्रॉप दो एनोईक अमल प्रोपेन डाईोईक अमल स्वरल्तम सुगंधित अरोमेटिक मोनो कार्बोक्सिलिक अमल C6H5COOH है इसका नाम बेंजोईक अमल है प्रतिस्थापित अमलों के IUPAC नाम बेंजोईक अमल के विर्थपन है कार्बोक्सिल समों की सनचना कार्बोक्सिलिक अमलों के क्रियात्मक समों कार्बोक्सिल समों होते है कार्बोक्सिल कार्बन नीचे दी गई अनुनाती सनचनाएं प्रदशित करता है कार्बोक्सलिक अमलों के विर्चन की विध्या प्रात्मिक ऐलकोहल वहाँ अल्टी organize से प्राद्मिक एलकोहॉल और एल्टि हाइड ऑक्सीकरण करमकुवं जैसे क्रोमियम ट्रायोकसाईट की अमलीय माध्यम में उपस्थिती के द्वारा ऑक्सिक्रित होकर स्वंगत कार्बोकसिलिक अम्लु बनाते हैं. एक डेकैनौल अमलिये माथ्यम में क्रोमियम ट्राय ओक्साइट से क्रिया करके डेकैनोिक अमल बनाता है। एल्किल बेंजीन से, एरोमेटिक अमलों को एल्किल बेंजीनों के क्षार किये पर मेगनेट द्वारा प्रबल आक्सी करण से विर्चिक किया जा सकता है, टालूइन क्षार किये माध्यम में पोटेशियम पर मेगनेट से क्रिया करके बेंजोईक अमल और जल का निर्मान करते नाइट्राइल और एमाइट से अमोनियम आयन बनता है कार्बोक्सिलिक अमलों के विर्चन की विधिया ग्रिनियार अभिकर्मक त्वारा जब ग्रिनियार अभिकर्मक को कार्बन डायोक्साइट के साथ शुष्क इधर की उपस्तिती में अभी कृत कराया जाता है तो ये कार्बोक्सिलिक अमल के लवन का निर्मान करते हैं जो खनिज अमलों से संगत कार्बोक्सिलिक अमल देते हैं मेथिल मेगनीशियम प्रोमाईट कार्बन डायोक्साइट के साथ शुष्क इधर की उपस्तिती में कार्बोक्सिलिक अमल के लवन का निर्मान करते हैं जो बाद में अमलिक कृत होकर एथिनोईक अमल और हाइड्रोक्सी मेगनीशियम प्रोमाईट का निर्मान करते हैं एसिल हेलाइट और अन हाइट्राइटों से अमल क्लोराइट जल अबगटित होकर कार्बोक्सिलिक अमल बनाता है Acetyl Chloride जल अबखटित होकर Acetic अमल बनाता है Acetic Enhydride के जल अबखटन से Acetic अमल बनता है Aster से Asterों के अमलिये जल अबखटन से Methyl Benzoate, Benzoic Aml और Methanol बनाता है बहुतिक गुण प्रथम Non-Elephatic Carbocslic Aml अरूची कर गंध वाले रंगहीन त्रव होते हैं जबकि श्रिणी के उच्च सदस से रंगहीन, गंधहीन वा मौम जैसे ठोस होते हैं Benzoic Aml क्रिस्टली कृत्त ठोस होते हैं कार्बोकसिलिकमलों का कौथनांग अंत्रा आणविक हाइडोजन आबंध की उपस्तिती के कारण कुछ उच्च होता है जिसके परिणाम सरूप दुईतक सनचनाओं का निर्मान होता है प्रथम चार एलिफेटिक सदस से जल के अड़ोगों के साथ अंत्रा आणविक हाइडोजन आबंध निर्मित कर सकने के कारण जल में गुलनशील होते हैं एलकिल समोहों के बढ़ते हुए आकार के साथ जल विरागी अनियोन निक्रिया बढ़ने के कारण जल में विलेता कम होती जाती है अता उच्च कार्बोक्सलिक अमल जल में लगभग अविले होते हैं रासाइनी कभी क्रियाएं अभिक्रियाएं जिन में OH आबंद का विदलन होता है अमलता धातू और क्षारों के साथ अभिक्रिया कार्बोक्सलिक अमल सर्वधिक अमली ये कारणिक योगिकों में से एक है ये सोडियम धातू के साथ अभिक्रिया करके हाइडोजन गैस मुक्त करते हैं सोडियम धातू एथेनोईक अमल से अभिक्रिया करके सोडियम एसिटेट देती है और हाइडोजन कैस मुक्त करती है बेंजोईक अमल ख्षार्जिक क्रिया करके लवन और पानी बनाते हैं एथनोईक अमल कार्बोनेटों से अभिक्रिया करके कार्बन डाई उक्साइड कैस निश्काशिस्त करते हैं। कार्बोक्सिलिक अमल फिनॉल से अधिक प्रबल अमल हैं। कार्बोक्सिलेट आयन में रण आवेश दो विद्धुत रणात्मक परमाणों पर समान रूप से वित्रित होता है। जो की ऑक्सीजन परमाणों होते हैं। जबकि फिनॉक्साइड आयन में ये केवल एक ऑक्सीजन परमाणों पर उपस्तित होता है। अता कार्बोक्सिलेट आयन को फिनॉक्साइड आयन के तुल्ला में ज्यादा स्थायत्व प्राप्त होता है। अता कार्बोक्सिलिक अमल फिनोल से ज्यादा हद तक आयनित होता है और हैडोजन आयनों के उच्छ सांदरन को प्रस्तुत करता है अता कार्बोक्सिलिक अमल फिनोल से अधिक प्रबल अमल की तरहा वेवाहार करता है कार्बोकसिलेट अमलों की अमलता पर प्रतिस्थापियों का प्रभाव अम्लिकी अम्लता को घटा देता है इलेक्ट्रोन का अपचयन करने वाले समों जैसे हैलो समों, NO2, CNAD कार्बोक्सिलिक अम्लिकी अम्लिकी अम्लता को बढ़ाते हैं जबकि और इलेक्ट्रोन दाता समों जैसे एलकिल समों कार्बोक्सलिक अमल की अमलता को घटा देते हैं प्रतिस्थापियों की संख्या का प्रभाव क्लोरो प्रतिस्थापी एसिटिक अमलों द्वारा स्पश्टि किया जाता है अमल की अमलता क्लोरो एसिटिक अमल से ट्राई क्लोरो एसिटिक अमल तक घटती है COH आबंध विदलन संबंधी अभिक्रियाएं COH आबंध विदलन संबंध विदलन संबंधी अभिक्रियाएं COH आबंध विदलन संबंध विदलन संबंध विदलन संबंध विदलन संबंधी अभिक्रियाएं COH आबंध विदलन संबंध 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 कार्बोक्सिलिक समुह संबंधी अभिक्रियाएं अपचयन कार्बोक्सिलिक अमल लीथियम ऐल्यूमिनियम हाड्राइट के द्वारा आसानी से प्रात्मिक एलकोहलों में अपचयित हो जाते हैं विकार्बोक्सिलिन जब कार्बोकसिलिक अमलों के सोडियम लवन को सोडा लाइम के साथ गर्म किया जाता है तब अलकेनों का निर्मान होता है जब sodium acetate को sodium hydroxide और calcium oxide के साथ गर्म किया जाता है तब ये methane और sodium carbonate का निर्मान करता है हैड्रो कार्बन भाग में प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं हैलो जनन ये अभिक्रिया एलिफेटिक कार्बोकसिलिक अमल और क्लोरीन या प्रोमीन की बीच लाल फासफोरस की उपस्तिती में होती है इस अभिक्रिया में कार्बोकसिलिक अमल के अलफा कार्बन परमानू पर क्लोरो या प्रोमो समों का प्रतिस्थापन होता है ये अभिक्रिया हैल्फो लॉड जैनिस की अभिक्रिया कहलाती है वले प्रतिस्थापन एरोमेटिक कार्बोकसिलिक अमल इलेक्ट्रोन रागी अभिक्रियाएं प्रधर्शित करते हैं कार्बोकसिलिक समोह एक निश्क्रियक एवं मेटा निर्देशी समोह की भाती वैवहार करते हैं सांदर नाइट्रिक और सल्फियूरिक अम्ल को बेंजोईक अम्ल में मिलाने पर ये मेटा नाइट्रो बेंजोईक अम्ल में परिवर्तित हो जाते हैं। ब्रोमीन और फेरिक ब्रोमाइट को बेंजोईक अमल में मिलाने पर ये मेटा ब्रोमो बेंजोईक अमल में परिवर्तित हो जाता है। कारबोकसिलिक अमलों के उप्योग एसिटिक अम्ल का प्रियोग व्रहत रूप से खादे परी रक्षक और मसालों के रूप में होता है। एसिटिक अम्ल अन्य रासाइनों के साथ अभिक्रिया करके और द्योगिक महत्व के बहुत से योगिक बनाते हैं। इनमें Cellulose Acidate शामिल है जिसका उप्योग Acetone Rayon बनाने में आजवलनशील चलचित्र फिल्म, रोगन और प्लास्टिक बनाने में किया जाता है। बैंजोईक अम्ल खादे परी रक्षक के रूप में नियमित रूप से प्रयोग किया जाता है। साथ ही जीवानू संक्रमन के इलाज में वह अन्य रसाइनों के साथ मिला कर विकर्शक और इत्री जैसे उत्पादों को बनाने के लिए इसका उप्योग किया जाता है। क्या आप जानते हैं। सिर्के में आम तोर पर Acetic Amal का 4-8 प्रतिशत विलियन होता है। बाकी मात्रा जल और अन्य अड़ों की होती है। सिर्के में उपस्तित Acetic Amal को एथिनॉल के किडवन से बनाये जाता है। फलों और सबजियों को धोने का सबसे प्रभावी तरीका है। उन्हें तनू यानि जल मिश्रित सिर्के के साथ धोना। सारांश आए हमने जो कुछ भी सीगा है उसे संक्षेब में दोराएं। वे योगज अभिक्रियाएं जो नाभिक रागियों के द्वारा प्रारंब की जाती हैं। नाभिक इसने ही योगज अभिक्रियाएं कहलाती हैं। त्रिविम और इलेक्ट्रोनिक प्रभाव एल्टिहाइडों को की टोनों की तुलना में नाभिक इसने ही आक्रमण के प्रती अधिक अभिक्रियाशील बनाते हैं। एल्टिहाइड आसानी के साथ ऑक्सिक्रित होकर कार्बोकसिलिक अमलब बनाते हैं। एल्डिहाइड हमोनिकल सिल्वर नाइटरेट विलियन को अपचाइद कर देता है जो की सिल्वर दरपन के लिए एक टॉलेन अभिकरमाख है फैलिंग विलियन जलिये कॉपर सल्फेट और सोडियम पोडेशियम टार्टरेट जो की एक रोशे लवण है उसका मिश्रण है एल्डिहाइडों और कीटोनों के अल्फा हैडोजन परमाणूं अमलिये होते हैं ये अमलता कार्बोनिल समों के इलेक्ट्रोन अपनयन कर लेने के प्रबल, प्रभाव और संयुग मेंक्षार के अनुनात द्वारा इस्थायत्व प्राप्त कर लेने के कारण होती है जिन एल्डिहाइड और कीटोन में कम सिकम एक अल्फा हैडोजन वित्मान देहता है वे तनुक्षार जैसे तनुसोडियम हैडोगसाइड, सोडियम कार्बोनित आदी की उत्प्रेरक की तरह उपस्थिती में एक अभिक्रिया के द्वारा हैड्रोक्सी एल्टिहाइड या क कीटोन एल्टिहाइड प्रदान करते हैं, इन्हें एल्डोल कहा जाता है, इस अभिक्रिया को एल्डोल अभिक्रिया कहते हैं, जब दो भिन भिन एल्टिहाइडों या कीटोनों के बीच एल्डोल संगनन होता है, तो उसे क्रोस एल्डोल संगनन कहते हैं, वे कार्बनिक य अनुनादी सनचनाई प्रदशित करते हैं। द्योगिक महत्र के बहुत से योकिक बनाते हैं। अनुनादी से योगिक महत्र के बहुत से योगिक मत्र के बहुत से योगिक बनाते हैं।